अमेठी में लोगों से राहूल गांदी का वादा 101 टक्का बन कर रहेगा फुटपार्ग अपने संसिद्यक शेत्र अमेठी पहुचे कॉंग्रेस अदेक्ष राहूल गांदी ने नरिंद्रमोधी सरकार पर जम कर हमला बोला है प्रियांका गांदी वाद्रा के कॉंग्रेस महासचयों बनाये जाने पर राहूल गांदी ने कहां है कि मैंने प्रियांका को कहां है कि वो जब्ही अपना पड़ संभालेंगी तो सबसे पहले यहाहां आकर लोगों से मिले उन्होंने दावा किया है कि उत्तर प्रदेश में अगली सरकार कॉंग्रेस पार्टी ही बनाएगी वही राहूल ने केंद्र की नरेंद्रमोधी सरकार पर जमकर निशाना साधा है उन्होंने कहा है कि मैं जूट नहीं बोलता हूँ वही करता हूँ उन्होंने कहा कि प्रदानमंत्री नरेंद्रमोदी भगवान का नाम लेकर जूट बोलते हैं राहूल ने कहा कि नरेंद्रमोदी नफरत और क्रोथ की भावना का चिन्न है वही राहूल ने यहां आए लोगों से पूछा कि क्या आपको अभी तक 15 लाक रुपे मिले इसके लवाँ उन्होंने यहां चोखिदार चार के नारे भी लगवाए राहूल गांदी ने राईबरेली के लोगों से वादा किया है कि यहां पर फूट पार्क बनाया जायाएगा उन्होंने कहा कि यहां 101 फिजदी फूट पार्क बन कर रहेगा वही कॉंग्रेस अधिक्ष राउल गांदी ने कहा कि प्रदान मंत्री नरेंद्र मोधी ने लोगों के 30,000 करोड की चोरी की 56 का सीना अब कमजोर हो गया है राउल ने कहा कि प्रदान मंत्री ने चीन के सामने घुटने टेक दिये हैं मैं 24 घंटे आपकी लड़ाई लड़ता वही समाजवादी पार्टी और भाउजन समाज पार्टी के गड़ बंदन को लेकर उन्होंने कहा कि मैं मुलायम सिंग यादव मायावती और अखिलेश यादव का सम्मान करता हूं लेकिन हम कॉंग्रेस की विचार धारा के लिए लड़ेंगे उन्होंने कहा कि उत्तर प्र प्रदेश की जिम्मेदारी दी गई है वही हम आपको बता दे राहूल ने कहा कि प्रदानमत्री नेरेंदर मोधी ने उद्धपतियों के करोड़ों रुपए की कर्ज माप किये हैं लेकिन किसानों के लेक कुछ नहीं किया उन्होंने कहा कि मद्यप्रदेश चतिसगर और र कर दिया गाफ कर दियां